हलो स्टूडेंट्स गुद मॉर्णिंग कैसे हो मेरे प्यारे ब्रदर्स एंट सिस्टर्स क्या हाल चाले आप लोगा आए थिंक सब बढ़िया होगा और पढ़ाई को और भी ज्यादा अच्छा मज़दार बनाने के लिए हमने स्टार्ट किया था यहां पे रिस नाइशन का ब्रैंड स्रीज जहां पर हम लोग आरे सवाल के बुक से क्लास नाइन का जो पहला चेप्र नंबर सिस्ट्रम है उसका एक्साइज 1F के जो कोस्टन से इंपोर्टन उसका वीडियो देख रहे हैं तो हम लोग कोस्टन को डील करते करते अभी आ गए कोस्टन नबर 20 पे और 20 हम लोग इंसान हैं जानवर नहीं है तो हमको बहुत कम काम करना है और इसको सॉल्व कर लेना है बहुत असान से तुम्हें कुछ दिखाई पढ़ा होगा आइधिंग कि या फिर दिखाई नहीं पढ़ना होगा तो मैं दिखाता हूँ ज़र असा गौर से देखो यहां पर ए और उपर में रूट 3 प्लस रूट 2 है तो अगर हम AB को मुल्टिप्लाइ करते तो यह पूरा को पूरा को पूरा कैंसल ही हो जाए कमाल की बात है मतलब मैं समझ गया कि अच्छा भाई यह जो AB है यह बस दिखाने के लिए डराने के लिए रखा है 5 ने अपने पास में इस AB क यह कोई मतलब ही नहीं यह तो पूरा कांसल होगी कितना बचेगा वन बचेगा तो चलो पहला काम तो सॉल्व हो गया लेकर अभी स्कुरण करने वाली बात तो रही गई उसको भी स Este Wie देख ኌने बहुत क्या काम करना है कि मैं यहां पर सब्सक्रण का модer और हमारे पास में जो यह है भी इसको मैं solve करता हूं थोरा से दिमाग लगा ले ना ठीक है तो बहुत ज्यादा अच्छा बहुत ज्यादा मतलो clarity आजएगी यहां पर हमने क्या करना कि मैं क्या करता हूं कि माइनस फाइव एबी में से कहता हूं कि भाई एक काम करो थोरा हैसान करो मुझे माइनस टूए भी मेरे को दे दो ठीक है जिन्दकी तुम्हारा हम इस करज को नहीं बोलेंगे इस बचाड़े ने क्या किया emotional होके minus 2AB इसको दे दिया ठीक है तो अब कितना बचा इसके पास में इसके पास में बच गया minus 3AB है ना और हमने जैसे ही उसने 2AB दिया बस हमने इसको घेड लिया और कहा कि बेटा अब तुम मेरे चंगल से बच कहा जाओगे मतलब बात यह हो गई कि यह देखो क्या format बन ग यह तो a minus b का square होता है और यहां क्या बसकिया minus 3AB अब मेरे को पता है कि यह बी तो हाथी बाला दांत है दिखाने बादा ठीक है सिर्फ डराने के लिए इसका को मतलब भी नहीं है तो मेरे को अब क्या निकालना है मेरे को निकालना है a minus b ठीक है बस में इतना निकालूंगा यहां पर तो multiple होगे one ही हो जाएगा देखा कितना sort हो गया अब और sort करते हैं तुम क्या करोगे कि a और b क्या value ऐसे डालोगे तो तुम तो उसे डालोगे नहीं तुम इसको rationalize करोगे लेकिन मैंने सिखाया था तुमको rationalization में introduction बाले में कि बटा जब भी ना नीचे वाला denominator a plus plus b और a minus b के form का हो तो उसको rationalize नहीं करेंगे ठीक है उसको rationalize नहीं करेंगे simply क्या करेंगे हम a minus b find कर लेते हैं automatically or slice हो जाएगा ठीक है याद रखना जब भी कोई value find करना हो ठीक है तो वहाँ पर देखना चेक करना denominator को यह अगर a plus b का form भी है इसमें और इसमें a minus b का form है तो समझेगा अच्छा यह a plus b और a minus b का form है LCM लेंगे तो वह फिर वहाँ पर cancel हो जाए कैसे होता है समझो मैं क्या करता हूं इस a minus b को यहाँ पर निकाल लो या फिर यहाँ पर निकाल लो कोई दिक्कत नहीं है मैं यहीं पर निकाल लेता हूं इसी चक्र मार्कर सोग लिया देखो कमाल है कि देख पा रहे हो मैं तो इसमें अब मैं निकाल लेता हूं a minus b ठीक है तो कितना हमारे पास में एक कितना मेरे पास में है रूट 3-2 बाई रूट 3 प्लस रूट 2 ठीक है और क्या माइनस करना है तो माइनस कर लिया रूट 3 प्लस रूट 2 हमने यह बी लिखा बी के बदले हमने यह लिखा है समाझ भारी है क्या हाँ यह हमने एक लिखा और यह बी करना है कि देखो मैं बस करूंगा इसका ऐल सीम ले लेता हूं ठीक है आटमेटिक लिए ए प्लस भी और ए मनस भी एल सीम लेने पिक आओ था जब सेम नंबर नहीं है तो एल सीम जब लेते हैं तो वो मल्टिप्लाइ थ्री मायन सूल रहसा सदूर्णाइ अब क्या कर ने किसमें आइडराइक इसा तोortal प्लस वूट से लिखायइट करूंगा तो इससे डूट 3 प्लस रूट 2 कांसल हो किसwe er करने पर क्या बचेगा? root 3 minus root 2 और उसको multiply करना पड़ेगा इस से, ऊपर वाले से, ऊपर में भी root 3 minus root 2 ही है, तो दो बड़ multiply होगा, तो ये बन जाएगा, root 3 minus root 2 का square minus, फिर मैं क्या करऊंगा? कि root 3 minus root 2 से divide करूँगा इस पूरे को तो ये cancel हो जाएगा तीक है फिर क्या बचेगा root 3 plus root 2 और root 3 plus root 2 को multiply करूँगा इस से यहाँ भी same ही है तो फिर यहाँ पर square बनेगा so finally क्या आ गया root 3 plus root 2 का whole square अब ही यहाँ पर काम खतम हो जागा हमड़ा अब यह a minus b square के form में आ गया तो क्या होगा a square plus b square minus 2 तो a क्या है root 3 है root 3 का square करेंगे तो क्या बचेगा 3 बचेगा plus b square b मतलब क्या 2 root 2 root 2 का square करेंगे तो 2 बचेगा तो यह a square होगा plus b square होगा minus 2 a के लिए root 3 और b के लिए root 2 मैं थुरद consort करना वाइगा तोबच्चों की था करना यहाँ तो घरा स्क्वेर माइनिस इस क्षार। प्र माइनेस पिक द्यों पर यहां पर अप्रेंट को स्क्राइब होता हänder स्क्राइब रूट करना है जा एड्लंवकस क्रूट 3 का स्क्ट को रोट 3 का स्क्ट की इसली होता है मैं सिंपल एक वाल लिखता हूं और फिरूट 2 का स्वर स्टूर होता है विला सरड दिया क्या प Süb कमाल कमाल का फैसन जलता है भाई मैं तो टीचर हूँ मजबूरी में पहनना पड़ता है ठीक है क्योंकि वैसे टीचर्ट मिलते नहीं है तो अब ओके ओके देखो अब 3 2 क्या हो जाएगा 3 प्लस 2 5 ओके और यह माइनस है तू रूट 6 रूट 3 इंट रूट 2 रूट 6 हो जाएगा फिर यहां पर मानस लगा हुआ है ओके और यहां पर देखो 3 और प्लस 2 माइनस 5 हो जाएगा और प्लस माइनस माइनस तू रूट शिक्स इसको मैंने बस मल्टिप्राई गया तू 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 यहां पर यह यह समझना आड़ी बात ना तुम गौर्ष तो एक बड़ खुर से कर लेना यहां पर तो कमाल हो गया हम देखो यह तो कैंसल हो जाएगा है यह फाइब और यह थाइब तो कैंसल हो गया ठीक है तो अभी हमारे पास हमें बचा क्या है अभी हमारे पास है बच गया i am minas 2-6-0 जा मलब मानिस फोर नो शिक्स यह हमारे पास रिए ख़र ए मैनस भी कितना आ गया minus 4 root 6 that's it इतनी जी बात थी अब क्या करना है इसका value हम वहाँ पर put कर देते हैं और काम खतम हो जाएगा तो a minus b कितना है भाई minus 4 root 6 इसका square करना है minus 3 और a b तो इसको पता है कि मैं इसको multiply करूँगा 1 होगा लेकिन मैं दिखाने के लिख देता हूँ root 3 minus root 2 by root 3 plus root 2 इसको multiply करना है root 3 plus root 2 root 3 minus root 2 अब देखको यह cancel हो जागा किसे cancel होगा यह कटेगा खच से कट जाएगा यह भी खच से कटेगा ठीक है खच मतलब काटते वतने आवाज आती है अब इसका square करते है फोर का स्कार 16 हो जाएगा फोर का स्कार minus का स्कार प्लस minus गया 4 का स्कार 16 ओके और root 6 का स्कार 6 होता है minus यह बचा सिर्फ 3 इस वाटेवल आता है 96 होता है 93 जोड़े आंसर ठीक है चेक कर लो तो चेक कर लो देखो कितना आसान था मतलब यहां पर इतना कुछ करने से अच्छा है कि हम सिंपली इतना काम पढ़ ले बस A-B निकाला मैंने कहां कुछ निकाला मैंने कुछ तो नहीं किया मैंने सिर्फ A-B निकाला वैसे क्या करना परता A का स्कार करना परता B का स्कार करना होता फिल्ट फाइब भी निकालना होता, multiply करके, so we have to follow the same process, बहुत आसान है, देखो, class 9 का mathematics, मेरे हिसाब से, ठीक है, मैं as a teacher नहीं, as a student बोल रहा हूँ, कि बहुत आसान है, बस सही approach तुमको पता नहीं चलेगा, तो फिर difficult लगेगा ही, समझ बाठे हो ना, मतलब सर्ट पहनने का, सर्ट लोग बड़ी में पहनते हैं, तुमको बेसर्ट कहाईगा पैड में पहन लो, तो पहनने में वर आजीब लगेगा ही, उसी तरह से, अगर सही process से नहीं बनाओगे, questions को, तो तुमको लगा है कि बहुत difficult है, वो difficult नहीं है,